नमस्कार, आज हम बात करेंगे धनु राशिफल की। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति होता है एवं इस राशि के जातक स्वभाव से थोड़े खर्चीले होते हैं, वाद विवाद से दूर रहते हैं, परंतु इनके स्पष्ट बोलने के गुण और निडर स्वभाव के कारण कभी-कभी इन्हें कार्य में बाधाएं भी आती हैं। इस राशि के जातक ज्योतिषी, कानूनी कार्य, शिक्षण और कला के क्षेत्र में माहिर होते हैं एवं आपको साझेदारी में नुकसान होता है। अपने स्वयं के स्तर पर व्यापार करना आपके लिए लाभप्रद होता है। आप बेवजह दिखावे से भी दूर रहते हैं। अब हम बात करेंगे साल 2020 में धनु राशि के लिए आर्थिक पक्ष कैसा रहेगा। आर्थिक पक्ष को देखते हुए यह साल धनु राशि वालों के लिए अनुकूल है। इस वर्ष आप धन की बचत कर पाएंगे और निवेश से आपको इस वर्ष लाभ मिलने की पूरी उम्मीद है, परंतु धन के मामले में आप स्वयं के अलावा किसी पर भी भरोसा ना करें। वर्ष के मध्य में पैसों का लेन देन ना कीजिए। किसी को दिया हुआ पैसा वापस मिलने की उम्मीद बहुत ही कम है। अब हम बात करते हैं कैरियर और व्यापार पक्ष की। कार्य क्षेत्र हेतु यह वर्ष 2020 धनु राशि के लिए अच्छे संकेत लेकर आ रहा है। इस वर्ष आपको हर कार्य में पूर्ण सफलता मिलेगी। बीते साल की अपेक्षा यह वर्ष आपके लिए अति उत्तम है। कार्य क्षेत्र में आपको प्रमोशन मिलने की भी पूरी संभावना है। मई के बाद से कार्य क्षेत्र में आपको मानसिक संतुष्टि भी प्राप्त होगी और आपके अधूरे कार्य भी पूरे होंगे। अब हम बात करते हैं पारिवारिक पक्ष। धनु राशि के जातक इस वर्ष अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। वर्ष के अंतिम माह में ससुराल पक्ष से किसी तरह का आर्थिक लाभ मिलने की संभावना है। आपके जीवन साथी के साथ इस वर्ष आपके संबंध पहले से मजबूत होंगे। साल की शुरुआत में आपके साथी का समर्थन आपके लिए लाभदायक रहेगा। अब हम अब हम बात करते हैं स्वास्थ्य पक्ष की। स्वास्थ्य पक्ष को देखते हुए धनु राशि के जातकों के लिए यह वर्ष मिला जुला रहेगा, अतः स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही ना बरतें। किसी तरह की परेशानी को अपने मन में आप बिल्कुल भी जगह ना दें, अन्यथा मानसिक बेचैनी बढ़ सकती है और साल की शुरुआत में कमजोरी का आप अनुभव करेंगे, परंतु इस कमजोरी को आप नज़रअंदाज ना करें। अपने स्वास्थ्य का आप संपूर्ण ख्याल रखें। अब आपको दी जा रही है सलाह।
फिजूल खर्ची से बचकर चले व धैर्य बिल्कुल ना खोए। धैर्य रखकर आने वाली परेशानी से आप बच सकते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें।
यार यदि वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करें लाइक करें ज़रूर कर दो।
अब हम बात करते हैं स्वास्थ्य पक्ष की। स्वास्थ्य पक्ष को देखते हुए धनु राशि के जातकों के लिए यह वर्ष मिला जुला रहेगा, अतः स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही ना बरतें। किसी तरीके की परेशानी को अपने मन में आप बिल्कुल भी जगह ना दें, अन्यथा मानसिक बेचैनी बढ़ सकती है और साल की शुरुआत में कमजोरी का आप अनुभव करेंगे, परंतु इस कमजोरी को आप नज़रअंदाज ना करें। अपने स्वास्थ्य का आप संपूर्ण ख्याल रखें। अब आपको दी जा रही है सलाह। फिजूल खर्ची से बचकर चले व धैर्य बिल्कुल ना खोए। धैर्य रखकर आने वाली परेशानी से आप बच सकते हैं।